Hello everyone, you are welcome to channel and in this video we are going to talk about how to prepare for LT exam English subject. तो यहाँ पर ये है कि हम English literature को कैसे तैयार करें या पर्टिकुलर English literature में हर पार्ट को अलग अलग कैसे तैयार करें। अब क्योंकि हमारे पास में सिर्फ अभी थर्टी डेज़ ही बचे हैं लगभग, अगर ज़्यादा बढ़ता है या एक्सटेंड होती है डेट तब की बात अलग है, लेकिन अभी फ़िलहाल हम थर्टी डेज़ के लिए स्ट्रेटजी की बात कर रहे हैं। तो मिनिमम टाइम में आप ज़्यादा से ज़्यादा कैसे तैयारी करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। एक डायलेमा होता है दिमाग में कि एक एक चीज़ पढ़ते हैं तो दूसरी छूट जाती है, दूसरा पढ़ते हैं तो तीसरी छूट जाते हैं। तो इस तरह से अगर मैं बात करूँ कि मैंने उस टाइम पे मैं किस तरह से तैयारी कर रहा था, क्योंकि मैं भी वर्किंग था उस टाइम में, प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहा था, तो बहुत कम टाइम मिल रहा था। तो पहली चीज़ ये थी कि मैंने अपने लिए जो नोट्स बनाए थे वो हिस्ट्री ऑफ English literature के एज वाइज बना चुका था मैं पहले, और उन्हें मैं पढ़ चुका था, लेकिन मुझे काफ़ी सारी चीज़ें याद नहीं थी। तो क्या किया था कि आप लोग एक घंटा आप क्या करेंगे, वन आवर के लिए history of English literature daily आप स्टडी करेंगे। तो आप अगर देखेंगे तो टेन क्या है आपके पास में, टेन एजेस हैं। तो आप थर्टी डेज़ में अगर एक घंटा भी एक एज को फैक्ट वाइज पढ़ते हैं तो आप एक घंटे में पूरी की पूरी एज क्या कर सकते हैं, आप रिवाइज कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं। ओके, आपने चैनल पे मॉडर्न एज का वीडियो देखा होगा कि 45 मिनट में ही हमने पूरा मॉडर्न एज क्या कर लिया है, कंप्लीट कर लिया है। या आप अगर उसे थोड़ा फॉरवर्ड करके सुनेंगे तो आप उसे इवन twenty five twenty six minutes में भी कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, वो तब की बात है जब आप चार पांच बार कर चुके होंगे। तो सबसे पहली चीज़ यही समझना है कि हमारे पास टेन क्या है, एजेस हैं, मीन्स जो मैंने कैटेगराइज कर रखी है। ओके, तो टेन ग्रुप में बांट दिया। तो आप क्या करेंगे, अगर एक दिन में एक भी पढ़ रहे हैं तो होगा ये कि आप काफ़ी अच्छे से उसको गो थ्रू कर लेंगे। अब उसके साथ में आपको एक क्या करना है और ग्रामर का टॉपिक ले लेना। एक तो हो गया आपका हिस्ट्री ऑफ English literature, ठीक है, और दूसरा हो गया आपका ग्रामर का टॉपिक। तो ग्रामर आप सिर्फ थर्टी मिनट ही पढ़ेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि जो इंग्लिश का स्टूडेंट होता है उसकी ग्रामर में पकड़ होती है, ग्रामर उसको ठीक समझ में आता है, इसलिए आप उसको थर्टी मिनट लेकर चल सकते हैं, ट्वेंटी मिनट लेकर चल सकते हैं। मैं अपने केस में बात कर रहा हूँ। उसके बाद बात आती है कि काफ़ी सारे शॉर्ट टॉपिक्स बना लीजिए। जैसे कि अभी जो लोग मुझसे जुड़े हुए हैं उन्हें पता होगा कि हंड्रेड पेजेस, या मैं ये पर्टिकुलर जो वीडियो बना रहा हूँ उनको गाइड करने के लिए बना रहा हूँ, जिनके पास ऑलरेडी ये सारे नोट्स मैंने दिए हुए हैं। तो आप देखिए उसमें क्या है कि जो हंड्रेड पेजेस हैं वो हंड्रेड पेजेस साहित्य अकादमी जो है उसके अंदर है, इंपॉर्टेंट नोबेल प्राइज़ उसके अंदर है, फादर ऑफ जैसे आता है कि लिटरेचर, फादर ऑफ पोइट्री, इस तरह से जो कैटेगरी बनती है, या कुछ स्पेशल वर्ड्स होते हैं जो कॉइन किए हुए हैं, या हम बात करें कि जैसे पेन नेम्स होते हैं तो उनको उनको एक अलग कैटेगरी बनाकर मैंने लगभग 25 कैटेगरी बनाई। जैसे स्पेशल कुछ इंपॉर्टेंट कोटेशंस वाले हैं तो उन 100 पेजेस में आप लोगों को अलग अलग कैटेगरी की लगभग 25 करीबन आपको क्या मिल रही है, जो कैटेगरीज मिल रही है, उनको आपको क्या करना है कि एक दिन में लगभग एक या दो कैटेगरी जो है उसको कंप्लीट कर लेना है। ओके, उसको मगअप करना है आपको, और साथ ही साथ क्या करना है, उनके आपको कार्ड्स बनाते हुए चलते रहना है, जिससे कि आपके पास ten twenty ten twenty cards हर दिन अगर आप बनाओगे तो आपके पास जिस दिन आप एग्ज़ाम के लिए जाओगे तो उसके पाँच दिन पहले भी आपके पास में लगभग पाँच सौ पाँच सौ या छः सौ कार्ड्स होंगे, ठीक है। तो बहुत अच्छी हेल्प मिलती है उस टाइम में कार्ड्स करने से, एक बहुत अच्छा फीडबैक मिलता है, बहुत अच्छी तैयारी होती है। तो डेली ये आप लोगों को करना है। अब बात आती है कि ड्रामा, पोइट्री एंड नॉवल। तो इसमें मैंने आप लोगों को ड्रामा और पोइट्री, पोइट्री हमने सिक्सटी पोइट्री जो है पोइम्स, जो इंपॉर्टेंट पोइम्स है यूजुअली पूछी जाती है, उनको हमने फैक्ट वाइज आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दी थी। लेकिन अगर आप लोग नहीं, मुझसे नहीं जुड़े हुए हैं, आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, खुद से नोट्स बना रहे हैं, तो करीबन सिक्सटी पोइम्स क्या कर लीजिए अपने लिए, या फिफ्टी सिक्सटी पोइम्स की एक लिस्ट तैयार कर लीजिए। उस लिस्ट पे क्या कर लीजिए कि जोर दीजिए कि आपको लिस्ट अच्छे से तैयार हो जाए और उनसे फैक्ट वाइज आपको जो आप जैसे फर्स्ट पोएम आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, जैसे बर्चेस पढ़ रहे हैं आप, तो बर्चेस के बारे में आपको लगभग पाँच फैक्ट क्या हो याद हो जाए। तो इसी तरह से हमने क्या किया था, ड्रामा सेलेक्ट किए थे कि सिक्सटी ड्रामास क्या किए थे हमने सेलेक्ट किए थे, सॉरी फोर्टी ड्रामास क्या थे आपके सेलेक्ट किए हैं, थर्टी टू फोर्टी, और उसमें जो थर्टी सेवन ड्रामास जो समरीज हैं वो शेक्सपियर की है। तो आप लगा सकते हैं कि ये आपके seventy seven something, sixty seven, sixty seven something. तो मेरे कहने का मतलब है कि लगभग आपका सिक्सटी, आपने फिफ्टी टू सिक्सटी ड्रामा भी क्या कर लिए हैं, देख लिए हैं। तो इससे क्या होगा कि सिक्सटी ड्रामा के आपको एक तो राइटर याद हो गए हैं, दूसरा आपको उसका पब्लिकेशन बहुत अच्छे से याद रहता है जब आपने पूरा ड्रामा पढ़ा है, और तीसरी चीज़ आपको समरी याद रहती है, समरी के साथ में आपको कैरेक्टर्स याद रहते हैं, ठीक है। तो ये आपका दूसरी चीज़ हो गई। अब डेली आपको क्या करना है, सिक्सटी का मतलब हो गया है कि आपको फटाफट से इसे सुनना है, एक जो है एक या दो या तीन पोएम्स आप कर सकते हैं एक साथ, और यहाँ पे आपको ड्रामा थर्टी थर्टी मिनट्स में अगर आप करते हैं तो लगभग आपको एक घंटे में दो ड्रामा भी आप सुन सकते हैं और उसको एंजॉय करते हुए सुनेंगे तो आपको सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। जैसे कि मैंने थर्टी ड्रामा जब खुद मैं रिकॉर्ड कर रहा था ना, तो मुझे लगभग थर्टी ड्रामा सारे याद हो गए, उनके जो कैरेक्टर्स हैं, उनके स्टोरीज़ हैं, वो चीज़ें याद हो गई।
और कोई भी ड्रामा अंदर पूछा जा सकता है, जैसे पिछली बार जी बी शॉ का आर्म्स एंड द मैन से पूछा गया था, राइट। तो कुछ भी चीज़ कहीं से भी पूछी जा सकती है, इसलिए कम से कम आपको कुछ चीज़ें क्या करनी है, याद करनी है। जैसे नॉवल के लिए है तो नॉवल आपको हिस्ट्री ऑफ English literature में आपका जो है नॉवल लगभग जो फैक्ट वाइज है वो हमने कवर कर ली है। उसके बाद आता है अमेरिकन। अमेरिकन से बहुत इन डेप्थ नहीं पूछा जाता है, आपको राइटर और उनकी बुक्स आप लोगों को याद होनी चाहिए। इंडियन राइटर भी आप इसी तरह से करेंगे। ओके, अब आती है बात कि साथ साथ में आपको एक एक घंटे एमसीक्यूज़ भी करते रहना है। जैसे एक पर्टिकुलर राइटर आपने किया, इंडिविजुअल राइटर आप कर रहे हैं और उसी राइटर के जैसे वर्ड्सवर्थ हमने किया और वर्ड्सवर्थ के ही हमने क्या कर दिए, एमसीक्यू भी कर दिए। तो कुछ चीज़ें तो हमें वर्ड्सवर्थ पढ़ने से हो जाती हैं याद, कुछ चीज़ें हमें एमसीक्यू से याद हो जाएंगी। फिर बात आती है एज वाइज एमसीक्यूज़ कि आपको एज वाइज एमसीक्यूज़ भी क्या करने करते जाना है, या खुद को आप कार्ड वाइज खुद को टेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो है वो आपका एप्टीट्यूड है। एप्टीट्यूड अगर आप पर डे एक वीडियो आप दे, आप देखेंगे, क्योंकि एप्टीट्यूड में आपके लगभग 15 टॉपिक्स हैं। 15 टॉपिक्स में अगर आप एक दिन में एक टॉपिक भी करते हैं तो आपके 15 डेज़ में क्या होंगे, सारे एप्टीट्यूड के टॉपिक हो जाएंगे। उसके बाद आप रिवीजन मोड में एप्टीट्यूड को पढ़ सकते हैं, एक ही दिन में दो दो तीन तीन टॉपिक को भी आप रिवीजन कर पाएंगे। तो ये आपका पूरा क्या है, एक तरह से ओवरऑल, अ, आपकी तैयारी है जो कि 30 डेज़ में बहुत अच्छी हो सकती है अगर आप इस तरह से करेंगे तो। नहीं तो अगर आप एक दिन में एक राइटर ही पढ़ रहे हैं, दो तीन राइटर, कभी हिस्ट्री ऑफ English literature ही पढ़ रहे हैं, कभी ग्रामर ही पढ़ रहे हैं, तो डे वाइज आपको डिवाइड करना पड़ेगा और जो स्टडी करनी है आपको सिक्स टू सेवन आवर करनी है। इससे ऊपर अगर आप हो सकता है टेन टू ट्वेल्व हो सकता है तो बहुत अच्छा है, लेकिन सिक्स टू सेवन आवर आप मिनिमम लेके चलिए कि अगर आपको इतना करना है तो, ठीक है, सेवन टू एट आवर्स, तो इतना आप प्रिपेयर कीजिए। और ये आपका बेसिक आइडिया है जिसको आप लेकर चलिए अपने साथ, आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी। और all the best for your preparation. See you in next video.